Hello friends, welcome to my channel Manu ki Rasoi. चलिए आज बना लेते हैं बहुत ही टेस्टी ठेकुआ। ठेकुआ बिहार की बहुत ही खास रेसिपी है, इसे छठ पूजा पर ज़रूर बनाई जाती है। तो चलिए कैसे बनाई जाती है देख लेते हैं। ठेकुआ बनाने के लिए सबसे पहले हम चीनी को यहाँ पर भिगो देंगे। एक बड़े बाउल में चीनी हमने लिया है यहाँ पर वन थर्ड कप और इसको पानी में भिगो दिया है। चीनी मेल्ट हो रही है। जब तक हमने परात में एक कप गेहूं का आटा लिया है, आधा कप हमने लिया है यहाँ पर सूजी और छः से सात चम्मच हमने यहाँ पर लिया है डेसिकेटेड कोकोनट। आधा चम्मच हमने लिया है यहाँ पर इलायची पाउडर। आप यहाँ पर सौंफ का पाउडर भी डाल सकते हैं। वन फोर्थ कप हम लेंगे यहाँ पर देसी घी। घी डाल करके अच्छे से इस तरह से हाथों से रब करते हुए हम मिलाएंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे आटे को और इसकी एक इस तरह से मुट्ठी बनाएंगे तो मुट्ठी में आ जाए, मतलब इतना ही हमको मोयन डालना है। तो बस ये बहुत ही अच्छे से मोयन पड़ गया है यहाँ पर। तो अब चलते हैं थोड़ा-थोड़ा पानी डालेंगे। तो ये पानी हमने जो चीनी वाला पानी रखा है वही डालेंगे। तो चीनी अभी पूरी तरह से मेल्ट नहीं हुई है तो बहुत ही मेल्ट हमें करने की ज़रूरत भी नहीं है। तो बस इसी तरह से हम थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके और अच्छा सा डो तैयार करेंगे। तो डो हमें बहुत सॉफ्ट नहीं रखना है, थोड़ा सा टाइट ही डो हम इसका लगाएंगे। और थोड़ा अगर पानी कम लगता है, ज़्यादा टाइट लगता है तो थोड़ा सा पानी की छींटे मार लेंगे, मतलब आधा एक चम्मच पानी डाल सकते हैं यहाँ पर। अगर थोड़ा गीला लग रहा है तो यहाँ पर आप थोड़ा सा आटा भी डाल सकते हैं, क्योंकि हमें गीला नहीं डो तैयार करना है, सॉफ्ट डो नहीं लगाना है। बस टाइट डो हम इस तरह से लगाएंगे, अच्छे से हाथ से लपेटते हुए बस हमें गूँथ लेना है आटे को। तो अब इसको हम रख देते हैं पाँच से दस मिनट के लिए ढक करके सेट होने के लिए। तो दस मिनट के लिए हमने रख दिया था, खोल करके अब इसको हम फिर अच्छे से सेट कर लेंगे। और ठेकुआ बनाने से पहले चलते हैं हम कढ़ाई चढ़ा देते हैं गैस पर, इसमें ऑयल चढ़ा दिया। ऑयल जब तक गर्म हो रहा है हम इधर ठेकुआ बना लेते हैं। तो ठेकुआ बनाने के लिए हमने इसको दो पार्ट में डिवाइड कर लिया है। सिलेंडर की तरह इस तरह से हम चकले पर रखेंगे और आप चाहें तो हाथ से भी थोड़ी छोटी-छोटी लोइयां तोड़ सकते हैं इसकी, लेकिन हम चाकू से इस तरह से बराबर पीसेस में काट लेंगे ताकि ठेकुआ बनाने में आसानी रहे। तो इस तरह से चकले पर रखेंगे और थोड़ा सा मोटा ही बनाएंगे, बहुत ज़्यादा पतला नहीं बनाना है। अगर आपके पास सांचा है तो आप सांचे से भी बना सकते हैं, वरना इस तरह से हाथ पर या चकले पर आप रख करके कोई भी डिज़ाइन दे सकते हैं। आप गोल भी बना सकते हैं। और डिज़ाइन के लिए हमने यहाँ पर चाकू लिया है, तो चाकू से इस तरह से हम डिज़ाइन बना देंगे। आप कोई सी भी डिज़ाइन बना सकते हैं। तो देखिए कितनी अच्छी ये डिज़ाइन बन करके तैयार हो गई है। चलिए सेम इसी तरह से दूसरा भी बना लेते हैं। बस हाथ से इस तरह से थोड़ा सा प्रेस करेंगे, बहुत ज़्यादा पतला नहीं रखेंगे इसको, क्योंकि पतले ज़्यादा अच्छे नहीं लगते हैं। और बस इस तरह से हम डिज़ाइन दे देंगे। तो बिना सांचे के ये कितनी अच्छी देखिए डिज़ाइन बन करके तैयार हो गई है। तो दूसरा भी हमने इस तरह से बना लिया है।
अब इस तरह से बनाएँगे तो अब हम ग्लास से डिज़ाइन बनाएँगे। तो ग्लास से भी डिज़ाइन बना करके आपको दिखा देते हैं कि अगर आपके पास सांचा नहीं है तो आप इस तरह से ग्लास से भी बना सकते हैं डिज़ाइन। तो आप डिज़ाइन कैसे भी बना सकते हैं, जैसी आप चाहें चाकू से निकाल सकते हैं। तो देखिए इस तरह से ग्लास से भी हमने डिज़ाइन बना लिया है। तो बनाना कितना आसान है, बहुत ही अच्छे से डिज़ाइन बन जाती है। तो बस आप, बाकी आपकी मर्ज़ी है, आप जिस तरह से डिज़ाइन निकालना चाहें या गोल में भी बनाना चाहें तो ठेकुआ बना सकते हैं। तो देखिए बहुत ही अच्छे ये ठेकुआ बन कर के तैयार हो गए हैं। तो हमने इनको बना करके रख लिया है। अब चलते हैं, इनको हम फ्राई कर लेते हैं। तो फ्राई करने के लिए हमने गैस पर कढ़ाई चढ़ा दिया था, उसमें ऑयल भी गर्म हो गया है। तो हमें बहुत ज़्यादा ऑयल गर्म नहीं रख करना है, थोड़ा धीमी आंच पर ही हम ये ठेकुआ तलेंगे। तो एक बार मीडियम फ्लेम पर हम ऑयल को अच्छे से गर्म कर लेंगे, उसके बाद गैस की फ्लेम हम यहाँ पर लो रखेंगे। तो लो फ्लेम पर हम ये पाँच से छः मिनट के लिए धीमी आंच पर छः से सात मिनट भी लग सकते हैं। धीमी आंच पर हम इनको इस तरह से तलेंगे। तो इसमें कढ़ाई में डालने के तुरंत बाद हमें कलछी से टच नहीं करना है। एक से दो मिनट के बाद हम इनको इस तरह से चारों तरफ़ से घुमा देंगे और उसके बाद इनको हम पलट देंगे। तो पलट करके इनको गोल्डन ब्राउन होने तक हम इन्हें धीमी आंच पर ही सेकेंगे। तो इस तरह से हम सेक लिया है। देखिए बहुत ही अच्छा कलर आ गया है। तो अब इनको हम निकाल लेते हैं। तो चलिए अब दूसरा बैच भी इसी तरह से हम डाल देंगे। तो इनको थोड़े थोड़े करके सेकना है, एक साथ भी नहीं डालना है, क्योंकि ऑयल में जाने के बाद ये बहुत ही सॉफ्ट हो जाते हैं तो पलटने में टूटने का भी डर रहता है। तो थोड़े थोड़े हम इनको डाल करके सेकेंगे तो ये बहुत ही अच्छे और अच्छा कलर इनका निकल करके आएगा। तो एक से दो मिनट के बाद हम इनको इस तरह से पलट देंगे। पलट करके भी गोल्डन ब्राउन होने तक इनको दोनों तरफ़ से सेक लेंगे, क्योंकि आँच थोड़ी भी ज़्यादा हुई तो ये ऊपर नीचे तो मतलब इनका कलर आ जाएगा, लेकिन बीच में ये कच्चे रह जाएँगे तो खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी नहीं लगेंगे। तो इस तरह से हम धीमी आंच पर देखिए इनको हमने सेक लिया है और बहुत ही अच्छा कलर आ गया है। तो अब इनको हम निकाल लेते हैं। तो देखिए बहुत ही अच्छे ये ठेकुआ बन कर के तैयार हो गए हैं। कोई भी इनको बना सकता है, बहुत ही आसान सी रेसिपी है। तो आप लोग भी बनाइए और अपनी फैमिली के साथ एंजॉय करिए। आप कहीं सफ़र में भी जा रहे हो तो आप इनको बना करके ले जा सकते हैं। ये बिल्कुल ख़राब नहीं होंगे, बहुत ही क्रिस्पी बनते हैं। ये ऊपर नीचे क्रिस्पी रहेंगे और अंदर से बहुत ही सॉफ्ट बनते हैं। आप इनको एक से दो महीने के लिए किसी भी एयर टाइट डिब्बे में भर करके रख लेंगे तो ये आसानी से चल सकते हैं। तो बहुत ही अच्छे लगते हैं। जब भी कभी हल्का फुल्का मीठा खाने का मन हो तो आप इनको बना सकते हैं। तो आप लोग भी बनाइए और अपनी फैमिली के साथ एंजॉय करिए। रेसिपी हमारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मिलते हैं फिर किसी इसी तरह से नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Thanks for watching.